यम्नानगर के गाउं शेरपूर में शहीद पुलिस इंस्पेक्टर बलजी सिंग की स्मृती में समार होकर उनके परिजनों को सम्मानित किया गया इस अवसर पर यम्नानगर पुलिस अधीक शक कमल दीप कोईल ने शहीद को शरधान जली देते हुए बताया कि 31 मई 1992 को पाला राम नाम के आतंकी की तलाश में पुलिस टी में पटियाला में उसके गाउं में दविश दे रही थी इस दोरान एक अन्यातंकी जर्नेल सिंग ने पुलिस पार्टी पर फारिंग की जिसमें इंस्पेक्टर बलजी सिंग शहीद हो गए थे उन्होंने बताया कि पुलिस मृती दीवस इन शहीदों को शरधान जली देने के लिए मनाय चा रहा है शहीदों के गाउं में ही समारो का आयुजिन कर उनकी परिजनों को सम्मानित किया जा रहा है केरपूर गाउं के रहने वाले इस्पेक्टर बलजी सिंग ने 1992 में पटियाला के मटोली गाउं में उगरवादियों से लड़ते हुए अपने प्राणों की आहुती दी थी मुझे बहुत खुशी है कि आज के के इस कारेक्रम में शहीद बलजी सिंग की पत्नी उर्मिला जी उनके सुपूत्र सुरेंदर पाल जी जो की हमारे पुलिस महकमे में सुप्रिंटेंडर पुलिस की पोस्ट पे हैं और हम सब ने आज शहीद को याद किया और उनके उनको अपने शर्दा सुमना पित किये शहीद इंस्पेक्टर बलजी सिंग के बेटे सुरेंदर पाल ने कहा कि उन्हें अपने पिता की शहादत पर गर्व है शहीदों को शर्दान जुली देकर उनके परिजनों को सम्मानित करने की है पहल सरहानिय है इसे युवापीडी में भी देश भक्ती की भावना चाकरित होगी सियम साथ की जो यह जो पॉल्शी के तहट हर गाउं में जाके सहीदों को सम्मान देना यह बड़ा अच्छा लगा और मैं इनका आदर करता हूं और पर सहीदों को याद करना एक प्रेंड़ना है और एक देश के परती एक अच्छी भावना है उनकी कुर्बानने को पर हमने बहुत गरबा है उसे हम बहुत सारा परिवार गरब में सूस करता है और उनके पच्चनों पा चलने की कोसिश भी कर रहे हैं जैसे बेटा पुलीस में एक मज़ोद है और बगी दूसरी सर्वीस